नमस्कार दोस्तों आज एक और भारिवारी कहानी में मैं आपका स्वागत करती हूँ आज की कहानी है बिमार भाई को देखने आई बहन ने जब भावी का किया आप मान तो मान ने दिया उसे करारा जबाब मान सी की आँख खुलते ही नजर सीदे घड़ी पर गई ओ आज फिर लेट हो गई मैं उसने जल्दी से उटकर बालों का जुड़ा बनाया और बेट पर सोते हुए अपने छो महीने के बेटे वंस को देखा और जल्दी से कमरे से निकल कर किचन में आई तो देखा उसकी सास चाह चान रही थी उसे थोड़ी सरमिंदगी महसूस हुई ममी जी वंस ने पूरी रात परेसान किया इसलिए मैं पूरी रात सो नहीं सकी इसलिए आंक लेट खुली है लाई अब मैं कर देती हूं सुननदा जी तेज नजरों से देखते हुए चाह और नास्ता ले जाकर अन सी अनिकेट से बोली अनिकेट मैं आपके लिए जल्दी से लंज तयार कर देती हूं अनिकेट ने कहा तुम रहने दो मैं लेट हो जाओंगा कोई बात नहीं आज मैं वही केंटिन से लेकर खा लूँगा अनिकेट नास्ता करके आफिस के लिए चला गया उसके जाते ही सुन ही किचन का रुख करते थे लेकिन आज कल की लड़कियों को तो बहाने बनाने से फुर्शत नहीं है उनको बड़बडाते हुए देख कर मांसी की आँखों में आसु आ गए वन्स के पेट में सायद दर्द था जिसकी वज़े से वह पूरी रात रोता रहा उसने उसे दवा थी मा जो अपने बच्चे के दुख में दुखी हो जाती है वन्स को सुबह के टाइम कुछ हाराम हुआ तब वह सोया और उसके साथ ही वह भी सो गई सुबह को सोने की वज़े से उसकी आँख लेट खुलिया और उसका लेट उठना ही उसके लिए मुसीवत बन गया अब उ अनिकेट जैसे ही उसे अपनी तरफ पलड़ता है उसकी आँखो मांसी ममी की बात का बुरा मत माना करो उनकी बात दिल पर मत लिया करो वह बस जुबान से कड़वा बोलती है लेकिन उनका दिल बहुत साफ है वह दिल की बुरी नहीं है लेकिन अनिकेट ममी जी जब बात बात पर मुझे टॉर्चर करती है तो मुझसे बरदास नहीं होता ये तो आपको भी पता है कि वंस रात में कितना परिषान करता है लेकिन ममी जी को तो ऐसा लगता है जैसे मैं जुट बोल लहीं है मैं जानता हूँ मांसी लेकिन मैं मम्मी को कुछ नहीं कह सकता, मैं अगर उनसे कुछ कहूंगा तो वैं फिर भी नाराज हो जाएंगी और कहेंगी तुमने मुझे सिखा कर भेजा है, तुम्हें और चार बाते सुनाएंगी, इसलिए मेरे खाती थोड़ा बरदास कर लिया करो अनिकेत के इस तरह से प्यार से समझाने से मांसी समझ गई, मांसी और अनिकेत की साधी को लगवग दो साल हो चुके थे, अनिकेत की फैमिली में उसकी मम्मी नंदा जी पिता रमा संकर जी जो रिठार प्रोफेसर थे और एक बहन मीरा जिसकी साथी अनिकेत की साधी से पहल वह भी खुसी-खुसी सारे कामों को समाले हुए थी। लेकिन वंस के पैदा होने के बाद उसकी रूटीन में चेन जा गया था। वंस दिन में तो फिर भी सही से सो लेता था लेकिन रात में वह बार-बार जागता रहता था जिसकी वज़े से उसकी नीद पूरी नहीं हो पाती थी और इसी वज़े से सुबह को उसकी आंख लेट खुलती थी। उसकी परिसानी समझने के वज़ा सुननदा जी टिपिकल सास बन गई थी वह उसे बाद बाद पर उसके लिए तुटने पर ताने मारती रहती थी मांसी बेटा आज मौसम बहुत अच्छा हो रहा है चाय के साथ पकोड़े और हल्वा भी बना लेना और अगर तुम्हारा किसी चीज़ को दिल कर रहा हो तो वह भी बना लेना लाओ वंस को मुझे दे दो जब तक तुम काम करोगी मैं इसे खिला लूँगा रमा संकर जी ने मांसी से वंस को लेते हुए कहा साम का वक्त हो रहा था और रमा संकर जी बाहर से अभी घूम कर आए थे ठीक है पापा जी मैं अभी बना रही हूँ मांसी ने मुश्कुरा कर कहा और कीचन में जाकर सुजी भूनने लगी मांसी बेटा तुम्हारी मम्मी कहा है रमा संकर जी ने सुननदा जी को घर में ना देखकर मांसी से पूछा पापा जी मम्मी जी पडोस में गई हुई है थोड़ी देर बाद ही सुननदा जी घर में आई तो देखा रमा संकर जी तो पोते को खिला रहे हैं और घर में सूजी के भुनने की खुस्बु घर में फैल लई है यह देखकर वह जोर जोर से बढ़ बढ़ाने लगी और कहने लगी भई आजकल की बहूं को तो अपनी मरजी ही करनी होती है मजाल है जो साथ से पूछ कर कोई काम कर ले आजकल की बहूं के तो मज़े हैं बच्चों को तो साथ ससुर खिला लेते हैं और वह अपने लिए कुछ भी बनाएं और कुछ भी खाएं एक हम थे मजाल है जो अपनी मर्जी से कुछ बना कर खा ले और तो और अपने बच्चों को भी हमें ही समालना होता था सुननदा जी के ताने सुनकर मांसी का मन हुआ की वह जाकर अभी कह दे कि वह अपने मन से कुछ नहीं कर रही है पापा जी के कहने पर वह यह सारे पकवान बना रही है वह तो अभी सोच ही रही थी कि तभी पापा जी की आवाज आई अरे भाग्यवान क्यों वहो को हर वक्त कुछ न कुछ सुनाती रहती हो और वह अपनी मर्जी से कुछ नहीं बना रही है मैंने ही उसे बनाने को कहा था और अगर वा अपनी मर्जी से कुछ बना भी लेगी तो यह उसका भी घर है और यह मुझे भी पता है कि अपनी टाइम में तुम कितना काम गड़ती थी यह का करमा संकर जी हशने लगे तो सुननदा जी ने उन्हें घूर कर देखा मांसी को जहां सास के तानों से दुख होता था वहीं ससूर और अनिकेत को अपना पच्छ लेते देखकर सुकून भी महसूस होता था मांसी अनिकेत को फोन करके कह दो कि वह आते वक्त मेरी दवाई लेते आएगा सुननदा जी ने मांसी से कहा उसकी बात सुनकर मानसी बोली मम्मी जी मैंने पहले ही फोन कर दिया था वह कह रहे थे कि दवाई लेते आ जाएंगे और मानसी यका कर रहात के खाने की तैयारी करने किचन में चली गई सुनन्दा जी वंस को खिला रही थी और अमा संकर जी बाहर गए थे तभी सुनन्दा जी को फोन बजा उन्होंने फोन उठाया दूसरी तरफ से कोई अंजान ब्यक्ती था वह बोला क्या आप अनिकेत के घड़ से बोल रही हैं हाँ मैं सुनन्दा अनिकेत की मम्मी बोल रही हूँ आपके बेटे का एक्सिडेंट हो गया है और मैंने उसे हस्पताल में भरती कराया है उसकी बात सुनकर सुनन्दा जी को सत्मा लगा और वह जैसी थी वैसी ही बैठी रह गए तब ही मांसी वहां आई और बोली मम्मी जी किसका फोन था लेकिन सुनन्दा जी ने कोई जवाब नहीं दिया उन्हें इस तरह फोन कान से लगाए देखकर मांसी को किसी अन्हुनी का एसास हुआ तब ही उसने सुननदा जिसे फोन लेकर कान से लगाया तो दूसरी तरफ से कोई अभी भी हेलो हेलो कर रहा था मांसी बोली जी कहिए क्या बात है मैं ये कह रहा था कि आप अनिकेत के घड़ से बोल रही है जी हाँ मैं उनकी पतनी हूँ तब उसने बताया कि अनिकेत हॉस्पिटल में भड़ती है आप वहां आजाईए और उसने अस्पिताल का पता बता दिया लेकिन ये सुनकर मांसी की विहालत खराब हो गई और फोन उसके हाथ से छूटकर गिर गया वह रोने लगी रोने की आवाज सुनकर पडोस वाली करुडा ताई वहां आई और मांसी से पूछा कि क्या बात है तब मांसी ने रोते हुए बड़ी मुश्किल से सारी बात उन्हें वताई और फिर से रोने लगी तब ही करुडा जी अपने बेटे को बुला कर लाई और उनका बेटा रमा संकर जी को भी बुला लाया और वैसा बस्पताल के लिए रवाना हो गए वन्स को तरुडा ताई ने अपने पासी रख लिया था वहाँ जाकर देखा तो अनिकेट की हालत बहुत ज़्यादा सीरियस थी वह तो अच्छा था जिस सजनभी ने उन्हें फोन किया था उसने टाइम पर अनिकेट को हास्पिटल में एड्मिट करा दिया था डॉक्टर आपरेशन थीयटर से बाहर आये तो मांसी दोड़ कर वहाँ पहुची उनसे अनिकेट के बारे में बुचा डॉक्टरों ने बताया कि अनिकेट खत्रे से बाहर है लेकिन उनकी टांग बुरी तरह से फैक्चर हो गई है वह कम से कम साल भर तक चल नहीं पाएगा या उससे भी ज़्यादा कुछ कह नहीं सकते या सुनकर मांसी की रही सही हिम्मत भी खत्म हो गई लेकिन फिर उसने अपने साससुर की तरफ देखा और खुद को समाला उनसे बताया कि अनिकेत अब खत्रे से बाहर है जैसे ही उन्हें हो साजाएगा हम उनसे मिल लेंगे या सुनकर सुननदाजी और रमा संकर जी को कुछ सुकून हुआ तब उन्होंने कहा कि तुम घर जाओ बंस को तुमारी जरूरत है हम यहाँ हैं लेकिन मांसी नहीं जाना चाहती थी लेकिन सब के समझाने पर वह बंस के पास चली गई और उसको दूद पिला कर सुला कर वापस तरुड़ा ताई के पास छोड़ाई कुछ घंटों के इंतजार के बास अनिकेत को भी होसा गया था वह सब अनिकेत से मिलने पहुचे मांसी और सुननदा जी तो अनिकोत को पट्टियों से जकड़ा देखकर ही रोने लगे तब डाक्टरों ने उन्हें वहां से बाहर भेज दिया रमा संकर जी बाहर आए और उन दोनों से कहा तुम दोनों उसके सामने इस तरह रोगी तो उसकी तो हिम्मत ही तूट जाएगी इसलिए आप जब भी उससे मिलने जाओ तो उसके सामने रोना नहीं मांसी और सुननदा जी ने वादा किया कि अब वह नहीं रोएंगी और फिर अनिकेत से वह मिलने चली गई अनिकेत के एक्सिडेंट की खबर सुनकर सबी रिष्टेदार मिलने आ रहे थे और आठ दिन बाद डाक्टरों ने अनिकेत को डिस्चार्ज कर दिया अनिकेत घर आ गया लेकिन उसे देखने वालों का ताता लगा हुआ था एक तो अनिकेत के एक्सिडेंट की वज़े से लगभग उनकी जो भी जमा पूजी थी सब खत्म हो गई थी और अब उपर से रिस्तेदारों का आना जाना लगा हुआ था वह लगबग विल्कुल खाली हो चुके थे लेकिन रिस्तेदारों की आओ भगत करनी भी तो जरूरी थी इधर रिमा रोजाना कभी अपनी सास ताई सास बुआ सास या फिर अपनी देवरानी जेठानी ननत किसी ना किसी को लेकर रोजाना ही आ जाती और रिमा दो पर साम का खाना खाए बिना नहीं हिलती थी उधर जब मांसी के घर वाले भी अनिकेत को देखने के लिए आएं तब मांसी की मम्मी किचन में उसके पास जाकर उससे बोली मांसी बेटा ये ले कुछ पैसे हैं फिलहाल तुम्हें जरूरत होगी तुम्हारे काम आएंगे सुनन्दा जी किचन में बंस के लिए दूद लेने आ रही थी जब उन्होंने मांसी की मम्मी को या बात कहते हुए सुना उनके कदम वही रुख गए वे देखना चाहती थी कि मांसी अपनी ममी से पैसे लेती भी है या नहीं तभी उन्हें मांसी की आवाज सुनाई दी ममी यह पैसे आप ही रख लीजिए आपने हमारी फिक्र की यही बहुत है लेकिन मैं आपसे यह पैसे नहीं ले सकती मांसी कैसी बच्चों जैसी बात कर रही हो तुमारे बच्चे का साथ है कुछ न कुछ चीज की जरूरत पड़ती ही है तुम यह पैसे अपने पास रखो उनकी बास सुनकर मांसी बोली ममी यह हमारा पुरा परिवार एक है इसमें तेरा मेरा जैसी कोई चीज नहीं जो भी है जितना भी यह सबका है आप फिकर मत कीजिए हम कैसे ना कैसे मैनेज कर लेंगे यह का कर मांसी ने वह पैसे अपनी ममी को वापस दे दिये मांसी की बात सुनकर सुननदा जी को मांसी की बात बहुत अच्छी लगी और वह वापस चली गए तब जाते हुए मांसी की ममी ने वही पैसे सुननदा जी के हाथ पर रखे बहन जी आपको जरूरत होगी ऐसा मैं ऐसा ही है रख लीजिए तब सुनन्दा जी ने वैप ऐसे उन्हें वापस करते हुए का कैसी बात कर रही है आप अगर हमें जरूरत होगी तब हम आपसे खुद कह देंगे लेकिन अभी मैं या पैसे नहीं रख सकती तब मांसी के ममी ने वैप ऐसे मन मार कर वापस ले लिए लेकिन उन्होंने कुछ पैसे चलते टाइम बंस के हाथ पर जरूर रख दिये थे तब सुनन्दा जी आमांसी मना नहीं कर पाएं खुददारी के चलते उन्होंने समजन जी को तो मना कर दिया था लेकिन अब यह बहुत बड़ा मशला था कि आगे का खर्च कैसे किया जाए क्योंकि बैंक में जितने भी पैसे थे सब खर्च हो चुके थे अब थोड़े बहुत ही पैसे बचे थे उनमें अनिकेत की दवाईया उसको खिलाने के लिए फल फ्रूट वगेरा चाहिए थे इन सब को देखते हुए रमा संकर जी भी इधर उधर काम के लिए हाथ पैर मार रहे थे जहाँ पहले पढ़ाया करते थे उन्होंने वहाँ भी पूछा लेकिन हर जगह से मना हो गई अब तो घर का रासन वगेर सब खत्म होने को आया था रमा अपने ससुराल के किसी दूर की रिस्तेदार को लेकर आ गई थी और अपने मम्मी से बोली मम्मी देखिये ना मेरा तो भाईया को देखे बिना मन ही नहीं लगता इसलिए जो कहीं कोई भी भाई को देखने को कहता मैं उसे लेकर आजाती हूँ उसकी बात सुनकर सुननदा जी का मन हुआ की कह दे रिमा अब बस तुम अपने घर रहो यहां आने की कोई जरूरत नहीं फोन पर ही हाल चाल पूछ लिया करो लेकिन विया सिर्फ अपने मन में सोच कर रह गई बेटी से कह नहीं पाई की कहीं बेटी बुरा न मान जाए मानसी रिमा और उसके ससुराल वालों को नास्ता वगरा करवा कर उनके लिए खाने की तैयारी करने लगी घर में जितना भी सामान था उसी हिसाब से उसने थाना तैयार कर दिया और सब के आगे परोज दिया रिमा ने सुननदा जी से कहा ममी जी आप भी महमानों के साथ खाना खा लीजिए लेकिन सुननदा जी पानी का बहाना करके किचन की तरफ आई ते देखा मानसी खाली पतीले से रोटी से पोच कर खा रही थी यह देखकर उनकी आँखों से आसू आ गए और उन्हें खासी सी लगी तो उनकी आवाज सुनकर मानसी उनकी तरफ पल्टी और बोली ममी कुछ चाहिए था क्या तब सुननदा जी ने कहा हाँ वह पानी लेने आई हैं और पानी लेकर महमानों के पास पहुँच गई सब के कहने पर भी एक निवाला भी उनके मुँए में नहीं चला वह बहाना करके उठ गएं कि उनका पेट खराब है इन हालातों को देखते हुए आज मानसी को अपनी गलती का एहसास हो रहा था वह सोच रही थी हमारे माबाप हमें इतना किस लिए पढ़ाते हैं घर में वैटने के लिए उसने कितने सारे कोर्स किये हुए थे और साधी से पहले भी वह स्कूल में टीचर की जॉब कर रही थी साधी होने के बाद वह निकेत और घर वालों के प्यार के आगे वह अपने इस सपने को तो भूली गई थी उसका सपना था कि वह अपना बूटीक खोले लेकिन अब तो यह मुम्किन नहीं था लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ तो करना ही था उसने सोचा कि उनवा फिर से अपने टीचर वाली जॉब पर चली जाए और उसने अनिकेत से इस बारे में पूछा अनिकेत उसकी बाद सुनकर कुछ मायूस सा हो गया और कहने लगा अगर मेरी ऐसी हालत ना होती दो तुम्हे नौकरी करने का सोचना भी नहीं पड़ता तब मांची ने बड़े प्यार से अनिकेत का हाथ पकड़ कर कहा अईसा कुछ नहीं है अनिकेत तुम ऐसा क्यों सोच रहे हो बलकि मेरी गलती है कि मैंने पहले क्यों नहीं नौकरी करने के बारे में सोचा या हम लड़कियों की गलती है कि इतना पढ़ने लिखने के बाद भी हम कोई विवदा आने पर ही नौकरी करने की सोचते हैं हमें पहले ही नौकरी करनी चाहिए अपने आप को आर्थिक रूप से मजबूत करना चाहिए लेकिन अब जो गलती हो गई है सो हो गई अब मैं चाहती हूँ कि मैं फिर से अपनी टीचर वाली जोब सुरू कर दूँ उसकी बाद सुनकर अनिकेट ने हाथों कर दी लेकिन फिर बोला हमारा बच्चा बहुत छोटा है और मेरी भी तबियत ठीक नहीं है ऐसे में तुम नौकरी कैसे करोगी अनिकेट की बाद सुनकर मांसी ने कहा अनिकेट चार पांच घंटे की ही तो बात है मैं मैंने स्कर लूँगी बस एक बार आप हां कर दीजिए और फिर अनिकेट ने भी अपनी रजामंदी दे दी मांसी ने अपनी फ्रेंड स्वाती को फोन किया जो उसके साथ साधी से पहले स्कूल में पढ़ाती थी वह अभी भी उसी स्कूल में जॉब कर रही थी मांसी ने अपनी सारी परेशानी स्वाती को बताई इतिफाक से कोई टीचर छुट्टी पर गई हुई थी स्वाती ने उसे बताया और कहा कि वह प्रिंसिपल से बात करेगी क्योंकि तुम यहाँ पहले पढ़ाती थी इसलिए साध वह तुम्हें जॉब दे दे ठीक है तुम बात कर लो और जैसा भी हो मुझे बता देना अगर वहाँ करती है तो कल मैं उनसे बात करने के लिए आऊंगी यह का कर मांसी ने फोन रख दिया मांसी सोचने लगी पता ने यहाँ जॉब मिलेगी भी उसे या नहीं उसे कहीं और भी ट्राइ करना चाहिए फिर उसने सोचा नहीं पहले यहाँ से जबा मिल जाए तब कहीं और ट्राइ करेगी अब साल के बीच में कोई रखे या नहीं कुछ कह नहीं सकते मांसी का माय का यहीं इसी सहर का था और जादा दूर भी नहीं था और स्कूल भी जादा दूर नहीं था तो मांसी को वहाँ आने जाने में पहुशने में जादा टाइम भी नहीं लगता इसलिए मांसी ने सोचा कल देखते हैं कि क्या होता है साम होते ही स्वाती का फोन आ गया और उसने बताया कि कल प्रिंस्पल ने तुम्हें मिलने के लिए बुलाया है मांसी ने कहा ठीक है मैं कल सुबह आ जाऊंगी कहा जा रही हो बहू ममी जी मैं जहां पहले पढ़ाया करती थि वही पर फिर से पढ़ाने की सोच रही हूँ लेकिन यहां मैं अकेले कैसे सब समहा लूँगी ममी जी आप तो जानती हैं इस वक्त पैसों की कितनी तंगी है और कहीं से कोई पैसों का इंतजाम नहीं हो रहा इसलिए मेरा या करना बहुत जरूरी है और रही बात काम की मैं सुबह को सारे काम करके चली जाया करूंगी बस आप अनिकेत को टाइम पर दवा दे दीजिएगा और वंस का ध्यान रख लीजिएगा दोपहर को आकर मैं खाना बना लूंगी मांसी की बात सुनकर सुननदा जी चुपसी हो गए और आगे कुछ नहीं कहा तब मांसी ने भी उनकी खामोसी को रजामंदी समझ कर रात आगे नहीं की और अगले दिन सुबह के सारे काम करके तयार होकर प्रिंस्पल से मिलने स्कूल चली गई प्रिंस्पल से बात करके पता लगा कि वहां की टीचर की साधी है इसलिए उसने तीन महीने की छुटी ली है अगर वह अपनी जौप पर वापस आती है तम मांसी को यह जाप छोड़नी होगी तम मांसी ने यह सोसते हुए हां कर दी कि फिलहाल तो वह जौप कर लेती है फि की दवाईयां दे कर और वन्स को फिडिंग करा कर स्कूल चली जाती और दोपर से बात में आकर खाना बनाना निकेत की दवाईयां देना उसका ध्यान रखना सब कुछ करती इसी तरह चार-पांस दिन गुजर गए एक दिन जब स्कूल का सारा स्टाफ लंच टाइम में एक साथ बैठा था तब एक टीचर ने एक सूट निकाल कर दिखाया और बताया कि वह इसे एक बुटीक से लेकर आई है और जब उसने उसकी कीमत बताई तो मांसी देखकर हैरान रह गई क्योंकि वह सूट उतना ज़्यादा खाश नहीं था और कीमत बहुत ज्यादा थी मांसी मांसी ने ध्यान से देखा उस पर जैसा काम हुआ था वस अब काम तो मांसी ने अपनी फैसन डिजाइनिंग के कोर्स के वस सब सीखा हुआ था और कुछ मांसी की ममी ने भी कड़ाई सिलाई वगएर भी उसे सिखाई थी तब मांसी के दिमाग में एक आइडिया आया और उ स्वाती मुझे दो हजार रुपए चाहिए आस मैं तुम्हें दस दिन में वापस भी दे दूंगी स्वाती वैसे भी सौक के लिए या जॉप कर रही थी वैसे पैसे की कोई कमी नहीं थी उसने बिना कोई सवाल किये पैसे दे दिये और कहा दस दिन में क्या तुम बीस दिन में दे देना कोई जल्दी नहीं है मांसी वैं पैसे लेकर मार्केट पहुची अवर वहां पर शूटों के डिजाइन्स को काफी बारीकी से देखा और फिर उसी हिसाफ से उसने कुछ धागे कुछ और सामान और कुछ छापे के लिए कागज वगेर लिए और कपड़ा लेकर घर आ गई बस उन्दरा जी ने उसके लेट घर आने पर उससे कुछ नहीं कहा वह आजकल उससे कुछ नहीं कहती थी वह बस ज्यादा तर चुपी रहती थी मांसी ने घर में घुशते ही देखा कि वंस का सेरल लाई कि धर उधर गिरा हुआ है और उसके सफ्ट टॉइज भी दर उतर बिखरे पड़े हैं और ममी जी ने सबजी काटी होगी तो उसके छिलके भी पड़े हैं आते के साथ ही मांसी ने हाथ मोध होए और पूरे घर की सफाई की फिर बंस को हाथ मोध उला कर उसे वसंदरा जी को पकड़ाया और कीचन में खाना बनाने के लिए चली गई रात में बंस के और अनिकेत के सोने के बाद वधीरे से उठी और वजो सामान लाई थी उसमें से खागस वगर अनिकाल कर डिजाइन बनाने लगी कुछ इंटरनेट की मदद से और कुछ हाजवे जो मार्केट में देख कर आई थी उन्हें ध्यान में रखते हुए उसने एक डिजाइन तयार कर लिया अब इस डिजाइन को कपड़े पर उतारना था उसने सोचा या काम वो कल करेगी दो तिन दिन की मेहनत के बाद जब सूट तयार हो गया उसे अपने आप पर यकीन नहीं आया कि यह उसका कारणामा था सूट बहुत ही प्यारा लग रहा था अगले दिन फिर रात को सबके सोने के बाद वही श्टोर रूम में सिलाई मसीन निकाल लाई जो उसकी मम्मी ने उसके दहेज में दी थी कि कभी नो कभी जरूरत पढ़ी जाती है और सूट सिलने बैठ गई खटर पटर की आवाज से वसंदरा जी ने बाहर निकल कर देखा एक तो वह सूट सिल रही थी लेकिन उन्होंने फिर भी कुछ नहीं का वह चूप चाप जाकर लेट गई अगले दिन मांसी तो सारे काम करके स्कूल चली जाती है इधर सुनन्दा जी के पास उनकी पड़ोसन बिमलाताई आती है और कहती है कि तुम्हारी वहू के बड़े मज़े है बिमार पती से जान छुड़ा कर नौकरी करने चल देती है बिमार बेटे और पोते को तुम ही सब सम्हालो ये कोई तुम्हारी उम्र है काम करने की तुम्हारी बहू से तो इतना भी नहीं हो ताकि घर मेरा कर अपने पती और अपने बच्चे की और बुड़े साथ ससुर की देख भाल करे सुनन्ता जी सुनकर कहती है वह मेरी मर्जी से काम कर रही है और वह घर के सारे काम करके जाती है और आकर फिर से काम करने लग जाती है इतने ठके होने के बावजूद भी घर फैला देख कर या काम करते हुए उसके माथे पर एक भी बल नहीं पड़ता और तुम मेरी बहु के बारे में ऐसी बाते कैसे बना सकती हो जाओ पहले अपनी चारपाई के नीचे जाड़ो फेरो तुम्हारी बहुए तुम्हें बाहर निकालने को तयार है और तुम दूसरे के घरों में ताका जाकी करती हो बिमला ताई को सुननदा जी से ऐसे जबाब की उम्मीद नहीं थी वह मुह बना कर उठ खड़ी होती है और बड़बढाती हुई चल देती है बुड़िया सठी आ गई है उनकी बड़बढाना सुनकर वसंदरा जी कुछ नहीं कहती तब ही थोड़ी देर बाद ही उनकी बेटी रीमा घर आती है वह अपनी माँ से कहती है ममी देखो ना भईया कितने कमजोर हो रहे हैं और देखो यहां वहां घर भी कितना गंदा हो रहा है लेकिन भाबी को तो कोई परवा नहीं वह तो मजे से बाहर मटर गस्ती करती फिरती है ऐसे समय में उन्हें भाईया की देख भाल करनी चाहिए और वो नौकरी के नाम पर घूंती फिरती है इधर रीमा की बाद सुनकर सुननदा जी चिड़ जाती है और गुस्से से कहती है तुम अपने घर में देखो क्या हो रहा है यहां वहां की बाती करने की जरूरत नहीं है और अनिकेत पहले से बेहतर है और घर में छोटा बच्चा है तो घर गंदा तो होगा ही और तुम यहां से जदा अपने ससुराल में मन लगाओ जब देखो यहां आजाती हो और कमी निकालती हो और तुम्हें अनिकेत की इतनी फिक्र है तो यहां रहकर उसकी सेवा करो और देख भाल करो बात बनाना आसान है और करके दिखाना मुस्किल इसलिए जो काम कर सको उसी के लिए ही बात बनाओ अपनी मम्मी को मांसी का पच लेते देख कर रीमा को गुसा आ जाता है और वह बहाना बना कर अपने घर वापस ससुराल चली जाती है अपनी मम्मी और बहन की बाते सुनकर अनिकेत मुस्कुरा देता है वह सोचता है मम्मी मांसी के सामने तो कुछ नहीं कहती आज मांसी के लिए ममी ने उसके लिए अपने पडोस की सखी और अपनी सगी बेटी को जाड़ दिया मांसी सायद ही कभी यकीन करेगी इधर लॉंच टाइम में ज़सारा स्टाफ एक जगाई कठा होता है तब आमांसी अपने बैग से सूट निकाल कर दिखाती है सब सूट को देखकर हैरान रह जाती है सूट वाकई बहुत खुबसूरत लग रहा था स्वाती एकदम उसको देखकर कहती है तुम ये सूट कहां से लाई हो और कितने का लाई हो तब मांसी उसकी बात सुनकर कहती है कि वह यह सूट अनिकेद के चोट लगने से पहले लाई थी लेकिन अनिकेद को इसका कलर अच्छा नहीं लगा इसलिए वह इसे वापस करना चाहती है लेकिन तभी ये निकेत के साथ या हासा हो गया और वह ये सूट वापस नहीं कर पाई मांसी की बात सुनकर स्वाती एकदम से सूट को उठा लेती है और कहती है अच्छा या बताओ तुम ये सूट कितने का लाई हो मैं पैसे दे देती हूँ और ये सूट मैं रख लेती हूँ स्वाती की बात सुनकर मांसी कहती है इस सूट को लाए हुए काफी दिन हो गया इसलिए मेरे पैसे तो याद नहीं कि मैं कितने का लेकर आई थी लेकिन तुम जो भी समझो वैं दे दो तभी वहाँ बैठी दूसरी टीचर कहती है यह सूट कम से कम पाँच हजार का तो होगा ही एक दो टीचर्स भी उसकी हां में हां मिला देती है तो स्वाती कहती है कि ठीक है मांसी तुम पाँच हजार ले लो और यह सूट मेरा हुआ लेकिन मांसी थोड़ी देर बाद ही जिजगते हुए स्वाती और टीचर्स से कहती है कि यह सूट मैंने ही डिजाइन किया है उसकी बात सुनकर सब हैरान रह जाती है स्वाती को तो खेर यह बात पता ही थी कि मांसी ने फैसन डिजाइनिंग का कोर्स किया हुआ है उसके लिए यह कोई बड़ी बात नहीं थी लेकिन वाकई सूट बहुत प्यादा प्यारा था उसकी बात सुनकर वहां बैठी सभी टीचर्स उसे अपने लिए सूट डिजाइन करवाना चाहती है तब मांसी हा कह देती है अब वो उनसे कहती है कि उन्हें कुछ पैसे एडवांस देने पड़ेंगे वह सभी आदे आदे पैसे एडवांस दे देती है और मांसी उनसे वह पैसे लेकर बाजार से सब सामान लेकर घर पहुंचती है उसे इस तरह सामान के साथ देखकर अनिकेत उससे पूछता है तुम यह सब कहां से उठा लाएं तब मांसी उसे सारी बात बता देती है उसकी बात सुनकर अनिकेत कहता है तुम स्कूल में तो जॉब करी रही हो अब यह सब करके तुम अपने उपर जात्ती कर रही हो अनिकेत की बास सुनकर मांसी ने कहा अनिकेत यह टाइम ऐसा होता है कि हमें इसमें जितना ज़्यादा हो पैसे चाहिए और मेरा तो वैसे भी सपना रहा है कि मैं अपना बूटीक खोलूँ अब यह इस तरह से ही पूरा हो रहा है तो ऐसे ही सही लेकिन मांसी तुम यह सब अकेली करोगी वन्स को भी देखना होता है और तुम्हें स्कूल में भी टाइम देना होता है घर के काम भी करने होते हैं तुम अकेले कैसे करोगी अनिकेत मैं सिर्फ इन सूटों को डिजाइन करूँगी और बाकी करुडा ताई की बेटी मंदिरा को अपने साथ लगा लूँगी वह सिलाई अच्छी करती है इस तरह से मेरा काम हो जाएगा लेकिन यार तुम अपने उपर जादा बोज मत डालो अनिकेत बोला अनिकेत आप कैसी बात कर रहे हैं जब आप ठीक हो जाएंगे तब मैं टीचर वाली जौप छोड़ दूँगी तब बस मैं अपना बोटिक का काम समझा लूँगी अनिकेत ने उसे उसके हाल पर छोड़ दिया वह भी जानता था कि इस टाइम पैसो की बहुत ज़्यादा जरूरत है इसलिए उसने भी कुछ ज़्यादा नहीं बोला मांसी ने करुड़ा थाई की बेटी को बुला कर उससे बात तै कर ली कि वह सूट डिजाइन करेगी और सिलने के लिए मुझे तुम्हारे साथ की जरूरत है क्या तुम मेरा साथ दोगी मंदिरा भी खाली ही बैठी थी तो उसने सिलाई करने के लिए हां कर दिया ऐसे ही दो चार दिन बाद जब मांसी को स्कूल की तरफ से उसकी सेलरी मिली तो वह खुशी खुशी कुश सामान लेकर और वाकी बच्चे पैसे ले जाकर उसने सुननदा जी को दे दिये तब सुननदा जी ने कहा मैं क्या करूं इन पॉसों का बहू ममी जी साधी से पहले भी मैंने अपनी पहली सेलरी अपनी ममी को दी थी और साधी के बाद यहां यह मेरी पहली सेलरी है इसलिए मैं आपको दे रही हूँ उसकी बाद सुनकर सुननदा जी कुछ नहीं कहती बस चुप होकर बैठ जाती है तब मानसी वहीं उनके पास पैसे रखकर उठकर चली जाती है लिकिन आज उसे बहुत दुख होता है वह सोसती है कि जब उसने अपनी पहली सेलरी अपनी मम्मी को दी थी तब मम्मी कितनी खुस हुई थी और उन्होंने उन पैसों से उसके लिए सोने की बालियां बनवाई थी और धेर सारा आसिरवात दिया था माना की सासुमा को उसकी बालियां तो नहीं बनानी थी लेकिन वह उसे आसिरवात तो दे ही सकती थी और यही बात उसने अनिकेट से कही तब अनिकेत ने उसे दो-चार दिन पहले हुआ सारा खिस्सा कह सुनाया जब सुनन्दा जी ने अपनी पडोसन और अपनी वेटी को उसकी वज़े से बहुत कुछ सुनाया था मांसी को यह सुन कर यकीन तो नहीं हुआ लेकिन उसने सोचा कि जब अनिकेत कह रहा है तो सची होगा इधर सुनन्दा जी पैसे हाथ में उठाती है तो उनकी आँखे भीग जाती है वह सोचती है कि वह मांसी को कितना कुछ सुनाती है लेकिन मांसी ने कभी उन्हें पलट कर जवाब नहीं दिया और अब इस मुश्किल वक्त में वह कैसे डट कर खड़ी हुई है ना दिन देखती है ना रात देखती है बस मेहनत करती रहती है अपने उपर भी ध्यान नहीं देती जरूर उन्होंने कोई अच्छे कर्म किये होंगे जो उन्हें ऐसी बहु मिली है 10-15 दिन बाद मांसी सारे सूट डिजाइन करके दे देती है और जब वह सब पेमेंट करती है तो उसे यकीन नहीं होता कि उसने इतनी जल्दी या पैसे कमाई है तभी स्वाती उससे कहती है तेरे लिए एक गूड नियूज है मांसी पूछती है वह क्या है तभ स्वाती बताती है कि यह सूट जो तुमने डिजाइन किया था वह मैंने अपने कजिन की बर्थडे पार्टी पर पहना था उसने देखा तो उसे भी बहुत पसंद आया और वहाँ पर जो लोग थे सभी लोगों को यह सूट बहुत पसंद आया तब मैंने उन्हें बताया कि यह मेरी दोस्त ने डिजाइन किया है और उन सब ने भी तुमसे कपड़े डिजाइन करवाने का अर्डर दिया है उसकी बास सुनकर मांसी बहुत खुस हो जाती है और जब वह घार जाती है तब सबसे पहले सुननदा जी को देखते ही उनके गले लग जाती है और मुठी में लिए हुए सारे पैसे उनके आगे करते हुए करती है मम्मी जी देखिए मुझे कितने पैसे मिले है मैंने जो सूट डिजाइन किये थे वह सभी उन लोगों को पसंद आ गए और मुझे नए आडर मिल गए हैं सुननदा जी उसको अपने से अलग करते कहती हैं तु किस्मिटी की बनी हुई है मैंने तुझे कितना कुछ सुनाया कितनी जली कटी बाते सुनाई लेकिन तुने देख तो खुद को कैसा हाल हो रहा है तेरे आखों के नीचे काले घेरे रंग भी कुमला गया है अब बस भी करो अपना भी थोड़ा ध्यान रख लो सुननदा जी की बास सुनकर एक पल को तो मांसी को यकीन ही नहीं हुआ कि कहीं वैस अपना तो नहीं देख रही मम्मी जी मैं पहले तुझे जली कटी बाते सुनाती थी तो या मेरी असुरच्छा की भावना थी कि कहीं मेरा बेटा तेरा ही हो कर ना रह जाए बस उनी भावनाओं में आकर मेरे मुँँ में वा सब बाते निकल जाती थी लेकिन मैं अब समझ गई हूँ बहू कि तु घर तोड़ने वालों में से नहीं बलकि घर को एक करने वालों में से है अब बस बहुत हुआ तुम दोनों सास महू का भरत मिला अब कोई मुझ बेचारे को भी देख ले उन दोनों की बात सुनकर अनिकेद बूला और वैसे ही दोनों हस्ती हुई अनिकेद के पास आ गएं कुछ दिन ऐसे इकाम करते हुए वी थे आज मांसी बहुत खुश थी क्योंकि आज उसका बेटा वंस और उसका पती दोनों सास साथ चलना सीख रहे थे अनिकेद को डक्टरों ने कहा था कि वह साल वर से पहले नहीं चल पाएगा लेकिन आज वही अनिकेद अच्छे इलाज और अच्छी देख भाल की वज़े से 6 महीने के अंदर ही धीरे धीरे चलने की कोशिस कर रहा था और मांसी का वेटा वंस भी एक साल का हो गया था वह भी चलने लगा था डॉक्टर ने कहा था कि अनिकेद को सुबह साम धीरे धीरे वाग करानी पड़ेगी इसलिए मांसी ने एक हाथ में अनिकेद का हाथ थामा हुआ था और दूसरे में वंस का और वह यही सब सोचते हुए मुश्कुरा रही थी क्या सोचकर मुश्कुरा रही हो क्या कल की बात पर मुश्कुरा रही हो अनिकेद ने पूछा कल की बात मांसी ने उसकी तरब देखा और उसे याद आया कल वंस का बर्थडे था और अनिकेत भी लगबख ठीक हो गया था इधर मांसी का बुटीक भी अच्छा चल निकला था इसलिए उन्होंने एक पार्टी रखी थी जिसमें लगबख सभी रिस्तेदारों को और पडोसियों को बुलाया था वहीं कुछ रिस्तेदार और ते एक जगें बै करके उसे ठीक कर दिया तभी रिमा वहां आई और उनसे बोली काकिस आई कह रही है अप मैं भी तो मम्मी से यही बात कह रही थी लेकिन मेरी मम्मी को भावी की कोई गलती नजर ही नहीं आती जैसे ही यह सब सारी बाते सुननदा जी के कानों में पड़ी वहां आई और मांस इसकी मेनत का फल है कि आज मेरा बेटा वक्त से पहले अपने पैरों पर चलने लगा है वरना जैसे हालात हमारे थे ऐसे में तो कोई भी साथ छोड़ देता लेकिन इसने मेरी अपनी सगी बेटी से भी ज़्यादा मेरे लिए किया है मैं इसे कितना भी सुना देती थी लेकि अबी की थोड़ी मदद कर दू क्या भाईया की थोड़ी सेवा ही कर लो बस तुम्हें तो लगाई भुझाई ही करनी आती है सुननन्दा जी की बाते सुनकर वहां बैठी सभी और तो और रीमा का चेरा फक पड़ गया तब मांसी ने कहा छोड़िये न मम्मे जी क्यों टें बार जानता है मेरे लिए यही बहुत है मांसी की बात सुनकर रीमा और सरमिन्दा हो गई और उसने मांसी से माफी मांगी भावी मुझे माफ कर दीजिये मेरी ही गलती है जो उस समय मैं आपकी परिशानी को नहीं समझी और अभी भी आपकी बुराईया कर रही हूं मुझे जब मम्मी ने समझाया था मुझे तब ही समझ जाना चाहिए था लेकिन मुझे नौजाने किस चीज का गुस्सा था इसलिए मैं समझ नहीं पाई भाबी मुझे माफ कर दीजिए अरे मैडम जी आप कहां खो गए अनिकेत की आवास से ख्यालों से चौकी तब अनिकेत ने उसक हाथ अपने हाथों में लेकर कहा मांसी तुमने यह साबित कर दिया जहां रिस्तों में प्यार और विश्वास हो वहां रिस्ते और भी जादा मजबूत हो जाते हैं मैं बगवान का बहुत सुक्र गुजार हूं कि मुझे तुम जैसी पतनी मिली यह का कर दोनों हशने लगत हैं यह कहानी आपको कैसी लगी आप मुझे अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए गा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए गा थैंक्यू फॉर वाचिंग मिलते हैं अगली कहानी में